बच्चों, पेड़ पौधों और जीव जंतुओं में विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएँ होती हैं और इन्हीं प्रक्रियाओं को हम कहते हैं जैविक प्रक्रियाएँ, जैसे कि पोषण, परिवहन, श्वसन, उत्सर्जन। तो जैविक प्रक्रिया मतलब जीवित जीवों में होने वाली प्रक्रियाएँ और इन प्रक्रियाओं को करने के लिए कहीं ना कहीं ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो ये ऊर्जा कहाँ से मिलती है? तो हम जानते हैं कि जो पेड़ पौधे होते हैं ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और इनके द्वारा जो सरल अकार्बनिक पदार्थ से ये जटिल कार्बनिक पदार्थ का निर्माण करते हैं और अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और इन्हें ऊर्जा प्राप्त होती है। और इन पेड़ पौधों से जो पोषण प्राप्त करते हैं, जो भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे कि जीव जंतु, इनको इन पेड़ पौधों से ऊर्जा प्राप्त होती है, होती है जटिल कार्बनिक पदार्थ के रूप में। अब इन विशेष प्रकार की जैविक प्रक्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए कहीं ना कहीं जीवों के शरीर में एक विशेष व्यवस्था होती है, एक विशेष अंग तंत्र का निर्माण होता है और इसी अंग तंत्र का विकास तभी होगा जब इन जीवों को ऊर्जा मिलेगी। तो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है ये है जैविक प्रक्रियाएं भाग एक, जिसमें हम पढ़ेंगे पोषण, परिवहन, श्वसन और उत्सर्जन के बारे में। तो बच्चों, अभी मैं बात कर रही थी अंग तंत्र का विकास। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है अंग तंत्र का विकास। आपने आ, क्लास नाइन्थ में पढ़ा है कोशिका के बारे में और आपने सुना है कि जो कोशिकाएं होती है ये आकार में छोटी होती है। कोशिकाएं आकार में बड़ी क्यों नहीं होती? बच्चों, अगर कोशिकाएं आकार में बहुत बड़ी होंगी, उसका व्यास अगर ज़्यादा होगा तो कोशिकाओं में जो पदार्थों का आवागमन होता है, कहाँ से होता है? कोशिका झिल्ली से। तो पदार्थों के आवागमन के लिए बहुत ज़्यादा समय लगेगा, बहुत अधिक ऊर्जा की खपत होगी और कहीं ना कहीं इन पदार्थों को बहुत ज़्यादा दूरी भी तय करनी पड़ेगी। इसलिए जो कोशिकाएं होती है यह आकार में छोटी होती है। यहाँ पर आप एक ग्राफ देखिए, इस ग्राफ में ये जो ग्राफ बना है ये कोशिका का व्यास दिखा रहा है और इस तरफ दिखा रहा है सतही क्षेत्रफल और आयतन का अनुपात। हम देख रहे हैं कि अगर कोशिका का व्यास बढ़ रहा है, कोशिका का व्यास बढ़ने से क्या हो रहा है, सतही क्षेत्रफल और आयतन का जो अनुपात आ रहा है वो कम होते जा रहा है और सतही क्षेत्रफल और आयतन का अनुपात कम होगा तो पदार्थों का जो आवागमन हो रहा है, जो उत्सर्जी पदार्थ है या अन्य गैसें जिनका आवागमन हो रहा है, उनको बहुत ज़्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा समय लगेगा, शायद इन कोशिकाओं को पर्याप्त संसाधन नहीं मिलेंगे। इसलिए कोशिका का व्यास अगर कम रहेगा तो सतही क्षेत्रफल और आयतन का अनुपात ज़्यादा होगा, जिससे कोशिकाओं को पर्याप्त संसाधन मिलेंगे और वे इन क्रियाओं को जल्दी से कर सकेंगे, उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो हम जानते हैं कि जो एक कोशिकीय जीव होते हैं, ये आकार में बहुत ही छोटे सूक्ष्म होते हैं, इन्हें तो हम अपने नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं। इनका व्यास कैसा होता है? बहुत ही कम होता है। तो व्यास कम होने से इनका सतही क्षेत्रफल और अनु जो आयतन का अनुपात होता है वह ज़्यादा होता है। इसलिए इनके अंदर में जो जैविक प्रक्रियाएं होती है ये जल्दी जल्दी होती है। ऐसे ही हम बात करते हैं बहुकोशिकीय जीवों की। तो बहुकोशिकीय जो जीव होते हैं इनके शरीर में इन सभी जैविक प्रक्रियाओं को जल्दी करने के लिए एक विशेष व्यवस्था होती है, एक विशेष अंग तंत्र की व्यवस्था होती है, ताकि जो हर एक कोशिका तक ये पर्याप्त संसाधन पहुंच सके। क्योंकि हर एक कोशिका तक संसाधन पहुंचेंगे तभी तो सभी क्रियाएं सुचारू रूप से होंगी। तो ये कौन-कौन सी व्यवस्था है जो इन जीवों में होनी चाहिए? तो बच्चों, बहुकोशिकीय जीवों के शरीर की जो शारीरिक संरचनाएं होती है, उनकी जो सतह होती है, शरीर की सतह वलयित होती है, इनकी परत जो होती है थोड़ी सी मुड़ी हुई रहती है। क्यों? ताकि अवशोषण का क्षेत्र को बढ़ाया जाए। जितना ज़्यादा अवशोषण होगा उतने अधिक अच्छे से जो जैविक क्रिया है वो पूर्ण होगी। दूसरा, कुछ पदार्थ को एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक पहुंचाने के लिए तदर तरल पदार्थों का आवागमन की सहायता ली जाती है। तरल पदार्थों के आवागमन से हम इन पोषक पदार्थों को एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक पहुंचा सकते हैं। तीसरा इसमें होता है शरीर की कोशिकाओं में घर्षण को कम करने के लिए विशेष प्रकार के पदार्थों का, लसलसे पदार्थों का स्रावण होता है, जैसे श्लेष्मा का स्रावण होता है, और ये लसलसे पदार्थ नमीयुक्त होते हैं, जिससे जो शरीर की कोशिका है इनमें घर्षण कम होता है। चौथा, शरीर के अंदर में बहुत सारी रासायनिक अभिक्रियाएं होती है और इन रासायनिक अभिक्रियाओं को पूरा करने के लिए कहीं ना कहीं शरीर के अंदर में कुछ अनुकूल परिस्थितियों को बनाया जाता है। तो ऐसी व्यवस्था जो पेड़ पौधों या जीव जंतुओं के शरीर में पाई जाती है और इन जैविक प्रक्रियाओं को पोषण, परिवहन, श्वसन, उत्सर्जन को पूरा करने के लिए एक विशेष अंग इन जीवों के शरीर में होता है। जैसे अगर पौधों की बात करें तो पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए विशेष अंग है, परिवहन के लिए विशेष अंग परिवहन तंत्र मौजूद है। ऐसे मनुष्य के शरीर की बात करें या जीवों के शरीर की बात करें तो हमारे शरीर में या जीवों के शरीर में श्वसन तंत्र, परिवहन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, पोषक पोषण तंत्र, पाचन तंत्र, ये बना हुआ है ताकि ये जो जैविक प्रक्रिया है, पोषण, परिवहन, शोषण, उत्सर्जन, ये आसानी से हो जाए। तो बच्चों, सबसे पहले हम पढ़ेंगे पाचन तंत्र के बारे में। तो बच्चों, अब हम बात करते हैं मनुष्य के शरीर के पाचन तंत्र की। पाचन की शुरुआत कब होती है? जब पोषण मिलेगा तभी पाचन होगा। तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि हम पोषण किसे कह रहे हैं। तो बच्चों, शरीर के स्वास्थ्य के लिए और शरीर के विकास के लिए आवश्यक पोषक तत्वों को भोजन के रूप में ग्रहण करना ही पोषण है। और ये पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा के रूप में हम ग्रहण करते हैं और ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। और जब हम इन पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं तब हमें ऊर्जा मिलती है। इन ऊर्जा का उपयोग शरीर की हर एक कोशिकाओं की वृद्धि के लिए आवश्यक है, शरीर की कोशिकाओं के मरम्मत के लिए आवश्यक है, शरीर के तापमान को नियंत्रित रखने के लिए भी इन ऊर्जा की आवश्यकता हमें पड़ती है। साथ ही जब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का अपघटन होता है तब भी ऊर्जा बनती है और इन्हीं ऊर्जा का उपयोग हम शरीर की विभिन्न क्रियाओं को करने के लिए करते हैं। इसके अलावा हमारे शरीर के लिए पानी, लवण और विटामिन भी आवश्यक होते हैं। तो जब ये सभी पोषक तत्वों का पाचन होता है तब हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। तो पाचन की प्रक्रिया जब होती है या भोजन का जब पाचन होता है तो ग्लूकोज की ज़रूरत हर कोशिका को होती है और अगर रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाए तो इसकी सूचना मस्तिष्क को मिलती है और जब इसकी सूचना मस्तिष्क को मिलती है तो हमारे आमाशय में संकुचन होने लगता है। पेट में चूहे दौड़ना बोलते हैं ना हम, इसका मतलब है कि हमको बहुत तेज़ी से भूख लग रही है। क्यों भूख लग रही है? कहीं ना कहीं हमारे रक्त में जो ग्लूकोज है उसकी मात्रा कम हो गई। तो बच्चों, आपको भूख और किस किस परिस्थिति में लगती है? तो आपने देखा होगा कि जब आपका पसंदीदा खाना बन रहा हो या आपको सामने दिख रहा हो तब भी आपको बहुत तेज़ी से भूख लगती है, या किसी स्वादिष्ट भोजन की आपको खुशबू आ रही हो तब भी आपको भूख लगती है। तो बच्चों, पाचन की प्रक्रिया में क्या होता है, जटिल जो भोज्य पदार्थ होते हैं ये सरल भोज्य पदार्थ में बदलते हैं और इसी को हम क्या कहते हैं, पाचन कहते हैं। तो पाचन की जो शुरुआत होती है हमारे मुंह से होती है, हमारे मुख गुहा से होती है। तो मुंह में जब हम भोजन को लेते हैं, दांतों के द्वारा चबाते हैं, मुंह में उपस्थित लार ग्रंथियों से जो लार निकलती है ये हमारे भोजन के साथ मिक्स होती है और फिर भोजन के पाचन की प्रक्रिया की शुरुआत होती है।
तो भोजन में उपस्थित जो कार्बोहाइड्रेट है, ये टूटता है और सरल पदार्थ में बदल जाता है। तो कैसे होता होगा ये? चलिए इसे समझने के लिए हम एक एक्टिविटी देखते हैं।
रिया, ये तो क्या खा रही है?
अचार।
अचार, वाह, ये तो मेरा फेवरेट है।
अरे वाह बच्चों, तुम लोग क्या खा रहे हो?
मैम अचार।
अचार? वाह, ये तो मेरा भी फेवरेट है। क्या तुम्हारे मुंह में पानी आया?
Yes ma'am.
और तुम्हारे?
Yes ma'am.
मेरे मुंह में भी बहुत पानी आया। पता है बच्चों, ये जो मुंह में पानी आता है इसे हम लार कहते हैं।
मैम लार कहाँ से आती है?
लार क्या होता है?
बच्चों, ये लार हमारे मुंह में लार ग्रंथियां होती है, वहां से आती है। और पता है, जब भी हम कोई चीज़ खाते हैं तो ये हमारे खाने को गीला करती है, उसे लसलसा बनाती है ताकि हम खाने को आसानी से निगल सके।
ओ
और साथ ही साथ ये लार हमारे भोजन को पचाने में हेल्प भी करती है।
मैम वो कैसे?
क्या हम इसे करके देख सकते हैं?
बिल्कुल करके देख सकते हैं। चलिए करते हैं। चलिए बच्चों, हम करके देखते हैं कि हमारे मुंह में जो लार आती है इसकी क्रिया हमारे भोजन के साथ कैसे होती है। ठीक है, इसके लिए मैंने आटे का घोल यहाँ पर बना के रखा है। इसे कैसे बनाना है? एक चम्मच आटा और आधा बीकर पानी, इस प्रकार से इसको तैयार करना है। अच्छा बच्चों, बताओ कि इस आटे में कौन सा पोषक तत्व पाया जाता है?
स्टार्च।
Very good. स्टार्च और किस किस में पाया जाता है?
मैम चावल के पसे में और और किसमें होता है रिया?
आलू में भी पाया जाता है।
वेरी गुड। तो इन सब में स्टार्च पाया जाता है। ठीक है, अब हम क्रियाकलाप शुरू करते हैं। इस आटे के घोल को हम दो टेस्ट ट्यूब में लेंगे। ठीक है, एक तुम पकड़ो प्राची और एक तुम। हम लगभग 20 से 25 बूंदे आटे की घोल की दोनों टेस्ट ट्यूब में डालेंगे। ये लगभग इतना हम इसमें डालेंगे। अब प्राची, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें इसमें अपनी लार मिलानी है और तुम इसमें अपनी लार नहीं मिलाओगे। ठीक है, चलो लार मिलाओ। वेरी गुड। लगभग जितना आटे का घोल है उतनी लार इसमें हमने मिला दी है। ठीक है, अब बच्चों, अब आप देख सकते हैं कि इसमें प्राची ने लार मिलाई और इसमें लार नहीं मिली है। अब इन दोनों टेस्ट ट्यूब को हम लगभग दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि हम देखेंगे कि इस लार की क्रिया इस आटे के साथ किस प्रकार से हुई। तो इसे हम दो घंटे के लिए रख देते हैं।
चलिए बच्चों, दो घंटे का समय हो चुका है। अब हम इसमें स्टार्च का परीक्षण करेंगे। इसके लिए हमें आयोडीन विलयन चाहिए। अब इन दोनों परख नलियों में हम आयोडीन की कुछ बूंदें डालेंगे और देखेंगे कि इनके रंग में कोई परिवर्तन होता है या नहीं। जब भी हम किसी भोज्य पदार्थ में आयोडीन का घोल डालते हैं और अगर उसका रंग नीला काला हो जाए, इसका मतलब उसमें स्टार्च उपस्थित है। और अगर उसका रंग नीला काला नहीं होता है, इसका मतलब उसमें स्टार्च उपस्थित नहीं है।
नहीं है।
नहीं है।
चलिए करके देखते हैं। ये प्राची तुम्हारी परख नली है जिसमें तुमने लार मिलाई थी, इसमें हम आयोडीन की कुछ बूंदें डालते हैं। थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। इसे पकड़ो। अब इस परख नली में भी हम आयोडीन की कुछ बूंदें डालते हैं और देखते हैं कि इसके रंग में कोई परिवर्तन हुआ या नहीं। अब हम दोनों परख नलियों को सामने रखेंगे। अब देखो, एक का रंग नीला काला दिख रहा है और एक परख नली का रंग नीला काला नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा है।
जिसका रंग नीला काला दिख रहा है, ये क्या दर्शा रहा है कि इसमें स्टार्च अभी भी उपस्थित है और इसका रंग नीला काला नहीं दिख रहा है, मतलब इसमें उपस्थित स्टार्च
है। नहीं है। मतलब
नहीं है, इसमें स्टार्च उपस्थित नहीं है।
नहीं है।
ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसमें हमने लार मिलाई थी और लार में उपस्थित एंजाइम्स की क्रिया स्टार्च के साथ हुई और उसने स्टार्च जैसे जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में बदल दिया।
बदल दी।
तो देखा बच्चों, किस प्रकार से हमारी लार में पाए जाने वाले एंजाइम्स हमारे भोजन को पचाने में हेल्प करते हैं।
Yes ma'am.
तो बच्चों, आपने देखा क्रियाकलाप में कि लार में पाए जाने वाले जो विशिष्ट एंजाइम हैं, इनका स्टार्च पर क्या प्रभाव पड़ा। तो हम कह सकते हैं कि एंजाइम की जो क्रियाशीलता होती है एक निश्चित माध्यम में सबसे ज़्यादा होती है और ये जो एंजाइम होते हैं ये जटिल भोज्य पदार्थ को सरल भोज्य पदार्थ में बदलने में बहुत अधिक सहायता करते हैं। तो बच्चों, आपको प्रश्न पूछा जाता है परीक्षा में कि एंजाइम्स क्या है, तो दो नंबर के लिए प्रश्न आ सकता है, तो आपको एंजाइम की परिभाषा और साथ ही इसके उदाहरण भी लिखने होंगे। तो देखिए, एंजाइम हम किसे कहते हैं? जीवित कोशिकाओं में जैव रासायनिक क्रिया को उत्प्रेरित करने वाले प्रोटीन को ही हम एंजाइम्स कहते हैं। एंजाइम जैसे कि जाइमेज है, एमाइलेज है, इन्वर्टेज है, ये सभी एंजाइम्स हैं। तो एंजाइम के प्रभाव को जानने के लिए हम एक कहानी सुनते हैं। ये कहानी है खिड़की वाले पेट की कहानी।
ये बात है 1822 की, जब मार्टिन नामक एक फौजी को गोली लग गई थी और उसी जख्मी हालत में उसे जब हॉस्पिटल लाया गया तो उनका इलाज डॉक्टर बोमोन कर रहे थे। तो उन्होंने मार्टिन का इलाज डेढ़ साल तक किया और इलाज जब वो कर रहे थे तो उन्होंने देखा कि मार्टिन का घाव तो ठीक हो रहा है, लेकिन जो उसके पेट में छेद है वो वैसा का वैसा ही है। फिर उन्होंने सोचा, इनके जो पेट है इसके पेट से एक नली डालकर अमाशय से पाचक रस को बाहर निकाला जा सकता है। तो उन्होंने वैसे ही किया, मार्टिन के पेट में एक नली डाली और उसमें से अमाशय से पाचक रस को बाहर निकाला और उस पाचक रस के साथ अलग-अलग प्रकार के भोज्य पदार्थों की वे क्रिया करा रहे थे और काफ़ी लंबे समय तक उन्होंने अलग-अलग प्रकार के भोज्य पदार्थों की क्रिया इस पाचक रस के साथ करवाई। फिर उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि पाचन की जो क्रिया होती है पेट के अंदर में जितनी जल्दी होती है उतनी पेट के बाहर में नहीं होती है। मतलब हम कह सकते हैं कि आ, पेट के अंदर में एक विशेष वातावरण होता है जिसमें पाचन की क्रिया जल्दी जल्दी होती है, जबकि पेट के बाहर वैसा वातावरण नहीं होता है जिसके कारण पाचन की क्रिया कहीं ना कहीं धीमी पड़ जाती है। और इससे ये समझ में आ रहा है कि जो एंजाइम की क्रियाशीलता होती है एक निश्चित माध्यम में ही सबसे ज़्यादा होती है। इसके बाद एक और वैज्ञानिक आए, फ्रांसीसी रसायन वैज्ञानिक, जिनका नाम था अंसेल पाइन। इन्होंने अंकुरित जौ से एक रासायनिक पदार्थ एमाइलेज को बाहर निकाला था और इसको उन्होंने नाम दिया था डायस्टेज एंजाइम। ये जो एंजाइम्स होते हैं ये भी पाचन में बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं। ये एमाइलेज एंजाइम हमारी आहार नाल में भी उपस्थित होते हैं, साथ ही ये कुछ कवक, जीवाणु और पौधों में भी ये एंजाइम्स पाए जाते हैं। चलिए बच्चों, अब हम डिटेल में बात करेंगे कि हमारा जो पाचन तंत्र है इसके अंतर्गत कौन-कौन से अंग आते हैं और पाचन की क्रिया कैसे होती है। चलिए इसे हम जानते हैं। मनुष्य के पाचन तंत्र के दो मुख्य भाग हैं, एक है आहार नाल और दूसरी है पाचक ग्रंथियां। आहार नाल आप देखिए यहाँ पर मुंह से लेकर मलद्वार तक एक लंबी नली है और ये जो लंबी नली है ये 9 से 10 मीटर तक की लंबी हो सकती है। तो ये है आहार नाल। और दूसरी है पाचक ग्रंथियां। पाचक ग्रंथियां आप देख रहे हैं मुंह में पाई जाने वाली लार ग्रंथियां है और यकृत ये सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि है। साथ ही है अग्नाशय, जो कि अमाशय के पीछे में जो संरचना दिखाई दे रही है ये पाचक ग्रंथियां हैं और इन सबसे मिलकर ही हमारा पाचन तंत्र बना है। तो बच्चों, क्या होता है? आहार नाल के कौन कौन से भाग है? यहाँ पर आप देखिए, आहार नाल के भाग है मुख गुहा, फिर है ग्रसिका, ग्रास नली, अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत और मलद्वार। तो ये पूरे आहार नाल के भाग है। तो सबसे पहले क्या होता है, जब भोजन को हम ग्रहण करते हैं, भोजन का अंत ग्रहण करते हैं, तो भोजन को दांतों की सहायता से चबाया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं भोजन को दांतों की सहायता से चबाया जा रहा है और भोजन के साथ लार मिक्स हो रही है, लार मिश्रित हो रही है। तो ये लार कहाँ से आ रही है? मुंह में उपस्थित लार ग्रंथियों से ये लार स्रावित हो रही है, भोजन के साथ मिक्स हो रही है और भोजन को लसलसा बना रही है। ये लार में कुछ एंजाइम्स पाए जाते हैं और उस एंजाइम का नाम है सलाइवरी एमाइलेज। ये सलाइवरी एमाइलेज भोजन में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट को सरल कार्बोहाइड्रेट में बदल देते हैं, मतलब ग्लूकोज में बदल देते हैं। इस प्रकार से जो भोजन है लसलसा हो जाता है। अब भोजन देखिए आगे बढ़ता है और भोजन ग्रसिका से होते हुए जाता है ग्रास नली में। अब यहाँ पर ग्रसिका है और उसी के आगे में आप देख रहे हैं ये है श्वास नली। तो आपने देखा होगा बच्चों कि जब भोजन को हम निगलते हैं तो भोजन हमारी श्वास नली में नहीं जाता है। अब श्वास नली में क्यों नहीं जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो श्वास नली है, श्वास नली के ऊपर एक वॉल्व पाई जाती है जिसको हम कहते हैं एपिग्लॉटिस। तो जब हम भोजन को निकलते हैं तब भोजन आ, हमारी ग्रसिका से होते हुए ग्रास नली में जाता है, पर श्वास नली में इसलिए नहीं जाता क्योंकि श्वास नली का जो एपिग्लॉटिस है श्वास नली को बंद कर देता है। तो भोजन कहाँ जाएगा? ग्रास नली में जाएगा। इस प्रकार से जब भोजन ग्रास नली में पहुंचता है तो ग्रास नली की जो दीवारें होती है इनमें क्रमशः संकुचन और फैलाव होता है। यहाँ पर आप देख रही है किस प्रकार से संकुचन और फैलाव हो रहा है। इस संकुचन और फैलाव से जो भोजन है वो आगे बढ़ता है और इस प्रकार का जो प्रोसेस होती है इसको हम कहते हैं क्रमानुकुंचन। क्रमानुकुंचन का मतलब होता है संकुचन और फैलाव, इन दोनों से मिलकर बना है क्रमानुकुंचन। तो भोजन जब भी आगे बढ़ेगा एक झटके से आगे नहीं बढ़ता है, इसी विधि से ये भोजन आगे बढ़ता है जिसको हम कहते हैं क्रमानुकुंचन। अब क्रमानुकुंचन से भोजन जो है वो कहाँ पर पहुंच गया है? अमाशय में पहुंच गया है। जब भोजन अमाशय में पहुंचता है तब ये गाढ़े द्रव के रूप में हो जाता है और भोजन यहाँ पर लगभग दो से तीन घंटे तक रहता है। तो भोजन जब अमाशय में रहता है तब अमाशय में भी जठर रस स्रावित होता है। साथ ही यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी का भी निर्माण हो रहा है और यहाँ पर अमाशय में म्यूकस या श्लेष्मा का भी स्राव हो रहा है। हम जानेंगे कि ये क्या-क्या काम करते हैं यहाँ पर। तो बच्चों, जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है इनके मुख्य तीन काम होते हैं और यही परीक्षा में प्रश्न आता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के क्या कार्य होते हैं। तो पहला कार्य होता है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है, भोजन के साथ जो सूक्ष्म जीव आते हैं उनको नष्ट करने का काम करता है। दूसरा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भोजन को सड़ने से बचाता है और तीसरा, ये प्रोटीन के पाचन में भी सहायता करता है। तो अभी मैंने बताया कि अमाशय में जठर रस का भी स्रावन होता है और श्लेष्मा का भी स्रावन होता है। तो ये जो श्लेष्मा होते हैं, मतलब म्यूकस होता है, ये इसका क्या काम होता है? तो ये म्यूकस या श्लेष्मा जो होती है, ये अमाशय की दीवारों को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के प्रभाव से बचाती है, क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल काफ़ी प्रबल होता है, तो इससे अमाशय की दीवारों को सुरक्षा प्रदान करती है श्लेष्मा। तो इस प्रकार ये जो भोजन है ये गाढ़े द्रव के रूप में अमाशय में बनता है और फिर अमाशय से ये भोजन पहुंचता है छोटी आंत में। आप देखिए यहाँ से अमाशय में स्प्लिंटर या वॉल पाए जाते हैं, जब ये खुलते हैं तब भोजन अमाशय से देखिए कहाँ जा रहा है, छोटी आंत में। जब भोजन अमाशय से छोटी आंत में पहुंचता है तब यकृत जो है, यकृत में भी बाइल जूस, पित्त रस का स्राव होता है। अब ये जो पित्त रस का स्रावन यकृत में हो रहा है, अब ये जो पित्त रस है ये कहाँ पहुंचेगा, गॉल ब्लैडर में। कुछ देर तक ये गॉल गॉल ब्लैडर में स्थिर स्टोर रहता है, ठीक है। ये जो रस है गॉल ब्लैडर में स्टोर रहता है और जब भोजन आमाशय से छोटी आंत में पहुंचता है तब गॉल ब्लैडर से ये जो पित्त रस है ये छोटे आंत में भोजन के साथ जाके मिक्स हो जाता है। साथ ही अग्नाशय जो है, अग्नाशय में भी अग्नाशयी रस का स्रावन हो रहा है। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ एंजाइम्स भी स्रावित होते हैं। तो अग्नाशयी रस के साथ साथ कौन कौन से एंजाइम जो है अग्नाशय में स्रावित हो रहे हैं? तो तीन प्रकार के एंजाइम यहाँ पर स्रावित होते हैं। एक है एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज। अब ये तीनों क्या काम करते हैं? तो बच्चों, एमाइलेज जो एंजाइम होता है ये कार्बोहाइड्रेट जो जो कि जटिल कार्बनिक पदार्थ है उसको सरल कार्बनिक पदार्थ ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, ठीक है। दूसरा है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन एंजाइम क्या करेगा? प्रोटीन को अमीनो अम्ल में बदल देगा। ऐसे ही है लाइपेज। लाइपेज वसा को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदल देता है।
तो बच्चों, जब ये रस, अग्नाशयी रस और पित्त रस भोजन के साथ छोटी आंत में मिक्स हो जाते हैं, तब यहाँ पर पाचन की प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है। तो पाचन की शुरुआत मुंह से हुई थी और पाचन जो कंप्लीट हुआ है कहाँ पर हुआ है? छोटी आंत में। अब यहाँ पर आप छोटी आंत की संरचना देख रहे हैं। ये जो नली होती है छोटी आंत की, ये चौड़ी तो नहीं होती है लेकिन लंबाई बहुत होती है। इसकी लंबाई लगभग 20 फीट होती है। इसलिए हम इसे छोटी आंत इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसकी चौड़ाई जो है वो कम है। ऐसे ही बड़ी आंत को बड़ी आंत इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। तो छोटी आंत में जब भोजन पहुंचता है तब पाचन की क्रिया कंप्लीट होती है। अब यहाँ पर नेक्स्ट जो प्रोसेस होंगी वो होंगी अवशोषण की, भोजन का अवशोषण। भोजन का अवशोषण कहाँ पर हो रहा है? छोटी आंत में हो रहा है। तो कैसे हो रहा है? तो छोटी आंत में कुछ वलयित संरचना पाई जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वलयित संरचना जो उंगली के समान प्रवर्ध पाए जाते हैं, इसको हम कहते हैं विलाई, इसको कहा जाता है दीर्घ रोम। ये जो उंगली के समान संरचना होती है ये भोजन के अवशोषण में सतही क्षेत्रफल को बढ़ाती है और भोजन के अवशोषण में सहायता करती है। अब ये दीर्घ रोम में या विलाई में आप देख रहे हैं कि रक्त वाहिनियाँ और लसिका वाहिनियाँ भी दिख रही है। तो भोजन का अवशोषण होने के बाद ये हमारे शरीर के हर एक अंग तक इन रक्त वाहिनियों से, लसिका वाहिनियों से जाता है और शरीर के हर एक कोशिका तक ये पाचक रस पहुंचता है, या हम कह सकते हैं भोजन पहुंचता है। तो क्या हो रहा है कि छोटी आंत में अवशोषण की प्रक्रिया हो रही है और साथ ही साथ यहाँ पर जल का अवशोषण भी होता है। अब अनपचा जो भोजन है, अनपचा भोजन पहुंच जाता है बड़ी आंत में। जो भोजन पच गया वो हमारी रक्त वाहिनी, लसिका वाहिनी से होते हुए हमारे शरीर की हर एक कोशिका तक पहुंच गया। लेकिन जो अनपचा भोजन है वो कहाँ पर जाएगा? ये देखिए बड़ी आंत में पहुंचता है। और जल का अवशोषण यहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है बड़ी आंत में, और अनपचा भोजन जो कि हमारे शरीर के लिए किसी भी तरीके से उपयोगी नहीं है, इसे मल द्वार के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। इस प्रकार से ये जो पाचन की प्रक्रिया है ये पूर्ण होती है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों कि बड़ी आंत के पास एक आपको उभरी हुई संरचना दिखाई दे रही है, ये है अपेंडिक्स। अपेंडिक्स के बारे में शायद आपने सुना होगा, ये एक अवशेषी अंग है, ये वेस्टिजियल ऑर्गन है, मतलब इसका अभी किसी प्रकार का कोई यूज़ नहीं है, ये अवशेषी अंग के रूप में यहाँ पर है। तो कभी-कभी किसी को पेट दर्द की बहुत समस्या हो जाती है तो पता चलता है कि जो अवशेषी अंग है इसमें सूजन आ गई, तो इसे ऑपरेट करके, ऑपरेशन करके बाहर निकाल दिया जाता है, क्योंकि इसका कोई यूज़ नहीं है। पहले इस इस अंग से सेलुलोज का पाचन होता था, लेकिन अब इस इसमें किसी प्रकार का यूज़ नहीं होता है। तो बच्चों आ, हमारे आ, शरीर में पाचन की प्रक्रिया कैसे पूर्ण होती है, इस पाचन तंत्र से हमने समझ लिया है। क्या पाचन तंत्र में और भी कोई चीज़ है जो सहायता करते हैं? तो हम कह सकते हैं कि हमारे शरीर में छोटी आंत में कुछ जीवाणु पाए जाते हैं और ये जीवाणु जो होते हैं ये पाचन की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। मतलब ये भी हमारे शरीर के कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन वसा को उपयोगी पदार्थों में बदलते हैं। तो जीवाणु भी कहीं ना कहीं तरीके से पाचन की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। तो छोटी आंत जो होती है हमारे शरीर की, ये एक पारिस्थितिक तंत्र है, क्योंकि यहाँ पर कौन रहते हैं? जीवाणु। जीवाणु हमने अभी पढ़ा है पारिस्थितिक तंत्र में जैविक और अजैविक घटक मिलकर ही पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण होता है। तो यहाँ पर भी जो जीवाणु होते हैं वो छोटी आंत में रहते हैं और हमारे शरीर में उपयोगी वसा और प्रोटीन को उपयोगी पदार्थ में बदलते हैं। इस प्रकार से छोटी आंत एक पारिस्थितिक तंत्र के रूप में काम करता है। बच्चों, छोटी आंत में वसा का पाचन होता है और वह फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदलते हैं। ऐसी इमल्सीकरण एक प्रक्रिया होती है। इमल्सीकरण क्या है ये आपको मालूम रहना चाहिए, परीक्षा में आ भी सकता है ये प्रश्न। इमल्सीकरण में क्या होता है, वसा की जो बड़ी गोलिकाएं हैं ये टूटकर छोटी गोलिकाओं में बदल जाती है और ये किसकी सहायता से होता है, ये एंजाइम की सहायता से होता है। और ये जो एंजाइम है इसका नाम है लाइपेज। ये लाइपेज एंजाइम वसा की बड़ी गोलिकाओं को छोटी गोलिकाओं में बदलते हैं और इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं इमल्सीकरण। तो बच्चों, आपने अभी जाना कि पाचन तंत्र में भोजन का पाचन कैसे होता है और ये पचा हुआ भोजन छोटी आंत में अवशोषित होता है। वहाँ पर जो विलाई होती है उसमें उपस्थित रक्त वाहिनियाँ और लसिका वाहिनियाँ इन पोषक तत्वों को, इसके साथ साथ अन्य आवश्यक पदार्थों को शरीर के हर एक कोशिका तक पहुंचाती है। अब बात यह है कि हर एक कोशिका तक ये पचा हुआ भोजन कैसे पहुंचता है, कौन ले जाता है इनको, इसे जानने के लिए अब हम पढ़ेंगे परिवहन तंत्र, जिसे हम कहते हैं ट्रांसपोर्ट सिस्टम।
तो बच्चों, परिवहन जो शब्द है इसका मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर इन पोषक तत्वों को, आवश्यक पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर कौन ले जा रहा है? रक्त ले जा रहा है, रुधिर ले जा रहा है। और इन रुधिर से ही आवश्यक पोषक तत्व हर एक कोशिका कोशिका तक पहुंचते हैं। तो ये जो रक्त होता है ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है, तो ये कैसे पहुंचता होगा, कैसे काम करता होगा? तो बच्चों, कई हजारों सालों से ये मान्यता थी कि ये जो रक्त है ये नलियों से होकर बहता है, फिर नलियों से ये हृदय से जुड़ा हुआ रहता है। ये जो नलियाँ होती है ये हृदय से जुड़ी हुई रहती है। पर ये धा, धारणा थी उस समय कि हर धड़कन के साथ रक्त हृदय से बाहर आता है और इन नलियों से बहता है और फिर से हृदय में अवशोषित हो जाता है। और बच्चों, फिर आगे चलकर इन नलियों की पहचान हुई और जिसे अब हम जानते हैं शिरा और धमनी के नाम से। तो इन नलियों के बारे में जानकारी इकट्ठा की गई, साथ ही रक्त कैसे बनता है, हमारा हृदय कैसे काम करता होगा, क्या काम करता होगा, इसकी जानकारी जुटाने में काफ़ी समय लग गया। और उस समय एक चिकित्सक थे जिनका नाम था विलियम हार्वे। ये काफ़ी हृदय से संबंधित, रक्त के बहाव से संबंधित काफ़ी रिसर्च कर रहे थे और फिर उन्होंने काफ़ी इस पर प्रयोग करके भी देखे। तो जब उन्होंने प्रयोग किया, उनके साथियों के साथ उन्होंने एक प्रयोग किया और प्रयोग करने के बाद उनको ये पता चला कि जो शिराएँ होती है, जो वेन होती है, उनमें वॉल्व होते हैं। और उन्होंने ये भी पता किया कि जो रक्त होता है इसका बहाव एक ही दिशा में होता है। तो बच्चों, हार्वे का एक प्रयोग चलिए अभी हम करके देखते हैं और इस प्रयोग को आप भी करके देख सकते हैं। बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं, हमारे शरीर में रक्त पाया जाता है और यह निरंतर बहता रहता है। लेकिन अगर आपको चोट लग जाए, कट फट जाए, तो ये रक्त बाहर निकलने लगता है, जो हमें लाल रंग का दिखाई देता है। बच्चों, क्या आप जानते हैं रक्त का रंग लाल क्यों होता है? क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है और इसी हीमोग्लोबिन की वजह से ही रक्त का रंग लाल होता है और ये रक्त हमारे शरीर में नलियों के द्वारा बहता है। चलिए बच्चों, आज हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि रक्त का बहाव किस तरफ होता है। क्या ये हृदय से अंगों की तरफ होता है या अंगों से हृदय की तरफ? बच्चों, रक्त की नलियों को देखने के लिए आपको हाथ को कोहनी से ऊपर बांधना है और मुट्ठी को बंद करके रखना है। अब हाथ हाथ को तीन चार बार हिलाना है।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर रक्त की नलियाँ आपको दिखाई दे रही है। अब हम अंगुली की सहायता से इन नलियों पर दबाव बनाते हैं और एक अंगुली को पंजे की तरफ ले जाएंगे और एक अंगुली को हम कोहनी की तरफ ले जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि बीच में जो नली हरे रंग की दिखाई दे रही थी, इसका रंग गायब हो गया है। अब धीरे से हम पंजे की तरफ की अंगुलियों को छोड़ते हैं तो हम देखेंगे कि रक्त इन नलियों में फिर से भर गया। इसी प्रकार से हम इस क्रियाकलाप को फिर से दोहराते हैं। फिर से दबाव बनाते हुए अंगुली को पंजे की तरफ ले जाते हैं और धीरे से इसको छोड़ते हैं। हम देखेंगे कि रक्त इन नलियों में फिर से भर गया। इसका मतलब रक्त का बहाव पंजे से हृदय की तरफ हो रहा है और इसको शिरा नाम दे दिया गया। शिराएं रक्त को अंगों से हृदय तक पहुंचाती है। इसके अलावा हमारे शरीर में धमनियां भी पाई जाती है जो रक्त को हृदय से विभिन्न अंगों तक पहुंचाती है। तो बच्चों, देखा आपने कि हार्वे ने जो प्रयोग किया था, उन्होंने देखा कि कैसे रक्त जो है ये पंजे से होता हुआ कोहनी की तरफ से भरता है और कहाँ पहुंचता है, हमारे हृदय में। ये हमने अभी करके भी देखा और आप भी इसे करके देख सकते हैं। तो उन्होंने इससे ये जानकारी निकाली कि जो रक्त का बहाव होता है ये पंजे से होता हुआ कोहनी की तरफ से कहाँ पर होता है, हृदय की तरफ होता है और इनको इन्होंने नाम दिया शिराएं। तो उन्होंने बताया कि जो शिराएं होती है, जो वैन होती है, ये वे नलियां हैं जो रक्त को हमारे शरीर से हृदय तक पहुंचाती है। ऐसे ही उन्होंने धमनी के बारे में जानकारी दी। धमनी या आर्टरी वे नलियां हैं जो रक्त को हृदय से हमारे शरीर के हर एक हिस्से तक पहुंचाती है। तो आपको धमनी और शिरा में अंतर थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। इसमें और भी अंतर है और ये अंतर जो है आपको परीक्षा में पूछा जाता है। तो कभी-कभी ये प्रश्न चार नंबर में पूछा जाता है और कभी-कभी छः नंबर में, जिसमें थ्री प्लस थ्री के कॉन्सेप्ट में ये प्रश्न को पूछा जाता है। तो आप धमनी और शिरा में कम से कम चार अंतर याद करके रखिए। चलिए कुछ अंतर हम अभी जानने का प्रयास करते हैं। तो शिराएं जो होती है बच्चों, इसको आप देख सकते हैं, ये हमारी त्वचा के ठीक नीचे होती है, जबकि धमनियां जो होती है ये गहराइयों में उपस्थित होती है। तो इन शिराओं को आप देख रहे हैं, ये बाहर से हमें कैसे नजर आ रही है? हरे रंग की दिख रही है। क्या वास्तव में रक्त का रंग हरा होता है? नहीं, रक्त हरा नहीं होता है। ये हरी इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि इस, इसमें जो उपस्थित रक्त है इसका रंग है गाढ़ा लाल, और धमनियों में जो रक्त उपस्थित होता है उसका रक्त होता है सुर्ख लाल। तो ये दोनों में एक डिफरेंस है। और एक डिफरेंस क्या बताया अभी मैंने कि जो शिराएं होती है ये हमारी त्वचा के ठीक नीचे होती है और जो धमनियां होती है ये गहराई में उपस्थित होती है। ठीक है, जो धमनियां होती है इनकी जो नलियां होती है थोड़ी सी मोटी होती है एज कंपेयर टू शिराएं। शिराओं की जो नलियां होती है वो पतली होती है। चौथा अंतर क्या है? शिराओं में वॉल्व होते हैं जबकि धमनियों में वॉल्व नहीं पाए जाते हैं। तो ऐसे ही आप चार पांच अंतर इसमें याद करके रखिए। तो बच्चों, हम धमनी की बात कर रहे हैं तो क्या हम धमनी को महसूस कर सकते हैं? इसके लिए भी एक प्रयोग दिया हुआ है, ये देखिए। बच्चों, हमारे शरीर में हरे रंग की नलियां दिखाई देती हैं, इसे हम शिराएं कहते हैं। वास्तव में इसका रंग हरा नहीं होता है, इसमें सुर्ख लाल रंग का रक्त नहीं बल्कि गाढ़े रंग का रक्त बहता है, जिसके कारण इसका रंग हमें हरा दिखाई देता है। चलिए बच्चों, हमारे शरीर में शिराओं के साथ साथ धमनियां भी पाई जाती हैं, उन्हें भी हम महसूस करने का प्रयास करते हैं। आप अपने हाथ की कलाई पर अंगुलियों को रखिए, यहाँ पर आपको धड़कन महसूस होगी। इसका मतलब ये है कि जब रक्त हमारे हृदय से अंगों की तरफ बहता है तब ये धड़कन हमें सुनाई देती है। हम इस तरीके से हमारी धड़कन को महसूस कर सकते हैं। इसे हम नाड़ी कहते हैं।